आलिया भट्ट अपने latest सॉन्ग के लिए हुई ट्रोल। आलिया भट्ट का कंपैरिजन हो गया दीपिका पादुकोण से और कहा कि दीपिका ने प्रूव कर दिया कि वही बेस्ट डांसर है, आलिया से Dance nahi होता, वो तो बस ऐसे ही फुदकती रहती है। सोशल मीडिया पर आज आलिया भट्ट का जो नया गाना आया है ढोलीड़ा फ्रॉम द movie gangubai kathiawadi, इस गाने में आलिया भट्ट गरबा करती नजर आई है। लेकिन इस गाने में कई ऐसे स्टेप्स हैं जो हमने दीपिका पादुकोण को रामलीला movie में करते हुए देखा है। लोगों ने आलिया और दीपिका के डांस को कंपेयर कर दिया और कह दिया कि आलिया का डांस अच्छा नहीं है, दीपिका ही है डांसिंग क्वीन। वेल, जाहिर सी बात है, जब दीपिका ने रामलीला film में गरबा वाला डांस किया था नगाड़ा संग ढोल बाजे में, तब दीपिका से नज़रें नहीं हट रही थी और इस गाने को सबने रिपीट मोड पर देखा था जब पहली बार ये गाना आया था। और आज भी ये गाना टीवी पर आता है तो अटक जाती है नज़रें, चाहे वो दीपिका के लुक्स हो, उनके डांस मूव्स हो या फिर उनके इशारे हो। उनका गाना बहुत पसंद आया था, लेकिन लोगों को आलिया के ढोलीड़ा सॉन्ग में वो बात नज़र नहीं आई। सोशल मीडिया पर आलिया को बुरी तरह ट्रोल करते हुए लोगों ने कहा, आलिया को इस गाने में डांस करते देख अब रियलाइज़ होता है कि वाकई में दीपिका ने कितना अच्छा डांस किया। एक बार और दीपिका को अच्छे डांस के लिए क्रेडिट। वहीं एक और यूज़र ने कहा कि याक, ये गाना देखकर लगता है कि संजय लीला भंसाली को दीपिका चाहिए और दीपिका को भी संजय लीला भंसाली चाहिए। संजय लीला भंसाली और दीपिका की पार्टनरशिप हंड्रेड थाउजेंड टाइम्स बेटर है करण जौहर और उसकी स्टार किड आलिया से। वहीं एक और यूज़र ने कहा कि आलिया डांस ही नहीं कर सकती, घर मोरे परदेसिया के बाद ये दूसरा जंपिंग जपाक है, कूद कूद कर ही डांस करती है। दीपिका बेहद एलिगेंट तरीके से डांस करती है। क्या आपने आलिया भट्ट का ढोलीड़ा सॉन्ग देखा? वेल, अगर आपने भी देखा है तो आप ही बताइए कि क्या आलिया भट्ट अच्छी डांसर नहीं है? क्या वाकई में दीपिका ही सबसे बेस्ट डांसर है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।